दोस्तों दोस्तों कुछ बिन पहले यहां पे रिलाइंस जियो ने यहां पे काफी अच्छा ओफर निकाला था जो 399 पे रिचार्ज करते हैं तो आपको पड़े 1GB डेटा मिलता अलिमिटेट कॉलिंग आपको मालिम है उसके साथ साथ दोस्तों आप 2GB पड़े यूज़ करना चाहते हैं तो आपको 509 पे रिचार्ज करना पड़ेगा तो जाके आपको 2GB पड़े मिलेगा लेकिन दोस्तों यहां पर जो हेवी केस्टमर जो हेवी यूज़र है जो डेटा देली का 3GB, 4GB यूज़ करना चाहते हैं तो यहां पे एटर ने काफी जाता गुगली खेला है म लिमिटेड चार्ज फिर है और यह रॉमिंग चार्ज आपको कुछ भी नहीं लगे लागे आप या या आप डेटा यूज़ करना चाहते थो आपको उसका चार्ज नहीं लगेगा सबसे अच्छी बात दोस्तों कि इसमें जो आप डेटा यूज़ करें हैं 3G, 2G और 4G ती यहां दोस्तों आप तूजी यूजिक करना चाहते यहां 3G या 4G तो आप तीनु नेटवर्ण साथ में यूज कर सकते हैं दोस्तों को इसका प्राइजिंग रखा गया जो आपको 7099 प्रेकर प्राइजिंग रखा गया इसका वेलेडीटी की बात के लिए तो मुझे काफी कम लगा जो 28 दिन की वैलेडिटी यहां पे रखा गया मेरी सबसे दोस्तों वैलेडिटी और भी बढ़ाना चाहिए था दो मन्त करना चाहिए था क्योंकि दोस्तों यहां पे जीओ आपको 329 पे रिचार्ज करने पे आपको 56 दिन वैलेडिटी मिल जाती है और साथ इसाथ आपको पड़े वन जी भी डेटा मिलेगा लेकिन दोस्तों यहां पे जीओ आपको डेटा मिल रहा है एटल के तरफ से जो मेरी सबसे ठीक है 28 दिन जो मिल रहा है क्योंकि दोस्तों जो हेवी यूजर है डेटा यूज करने में काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग रखते तो यह ओफर आपके लिए बेस्ट है दोस्तों आप बताएं मेरे कॉमेंट के अंदर कि यह जो आफर एटल वाली निकाला जो काफी बढ़िया निकाला या नहीं तो